संतान सप्तमी का व्रत भाद्रपद के शुक्ल पक्ष की सप्तमी को मनाया जाता है। इस पर्व पर भगवान शिव और माता पार्वती की विशेष पूजा अर्चना की जाती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार यह व्रत मुख्य रूप से संतान प्राप्ति, संतान की रक्षा, संतान की खुशहाली और समृद्धि के लिए किया जाता है।
साल 2024 में संतान सप्तमी का व्रत 10 सितंबर 2024 दिन मंगलवार को रहेगा। भादव मास की सप्तमी तिथि की शुरुआत 9 सितंबर 2024 को रात्रि नौ बज के तिरपन मिनट पे होगी और भाद्रपद मास के सप्तमी तिथि की समाप्ति 10 सितंबर को रात्रि ग्यारह बज के ग्यारह मिनट पे रहेगा।
संतान सप्तमी व्रत का महत्व, यह व्रत स्त्रियां पुत्र प्राप्ति की इच्छा हेतु करती हैं। यह व्रत संतान के समस्त दुख परेशानी के निवारण के उद्देश्य से किया जाता है। संतान की सुरक्षा का भाव वाले स्त्रियां इस व्रत को पूरे विधि विधान के साथ करती हैं। यह व्रत पुरुष अर्थात माता पिता दोनों मिलकर संतान सुख के लिए रख सकते हैं। संतान सप्तमी व्रत की पूजा विधि। भाद्रपद शुक्ल पक्ष की सप्तमी के दिन प्रातः जल्दी उठकर स्नान कर माता पिता संतान प्राप्ति के लिए अथवा उनके उज्जवल भविष्य के लिए इस व्रत का प्रारंभ करते हैं। यह व्रत की पूजा दोपहर के शुरू होने से पहले कर लेनी चाहिए। प्रातःकाल स्नान आदि से निवृत्त होकर शिव जी व भगवान विष्णु जी की पूजा करें। उसके पश्चात संतान सप्तमी व्रत तथा पूजन का संकल्प ले। यह व्रत निराहार रखते हुए पूरी शुद्धता के साथ पूजा का सामान तैयार करें, जैसे खीर, सात सात पुए या मीठी पूड़ी। फिर पूजन स्थल को गंगा जल से शुद्ध करें। फिर एक लकड़ी की चौक पर लाल वस्त्र बिछाएं। इसके बाद शिव परिवार की प्रतिमा या चित्र स्थापित करें। कलश की स्थापना करें। कलश में जल, सुपारी, अक्षत, एक रुपये का सिक्का डालकर उसमें आम के पत्ते लगाकर उसके ऊपर दियाली में चावल रखकर एक दीपक जलाएं। फिर भगवान को चढ़ाने वाले महाप्रसाद सात पुए आटे और शक्कर से बना हुआ केले के पत्ते में बांधकर वहां पर रख दे। इस व्रत में पुए का भोग लगाने का विशेष महत्व है। इसके बाद फल, फूल, धूप, दीप आदि से विधिवत पूजा अर्चना करें। इसके बाद चांदी के कड़े का शिव परिवार के सामने रखकर दूध व जल से शुद्ध करके टीका लगाएं व भगवान का आशीर्वाद प्राप्त करें। पूजा के समय सूत का डोरा या फिर चांदी की संतान सप्तमी की चूड़ी हाथ में जरूर पहननी चाहिए। यह व्रत माता और पिता दोनों के द्वारा किया जा सकता है। इसके बाद संतान सप्तमी व्रत की कथा सुने। संतान सप्तमी व्रत का पारण पूजा के समय सूत का डोरा या फिर चांदी की संतान सप्तमी की चूड़ी हाथ में जरूर पहननी चाहिए। पूजन के बाद धूप, दीप, नैवेद्य अर्पित कर संतान सप्तमी की कथा जरूर पढ़ें और सुने। बाद में कथा की पुस्तक का भी पूजन करें। इसके बाद भगवान को भोग लगाकर पूजन में चढ़ाई गई मीठी सात पूड़ी या पुए खाएं और अपना व्रत खोलें।